नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत आप सभी का रेडियो डॉक्टर में। आप सभी स्वस्थ हों, खुशहाल हों, इसी कामना के साथ, इसी लक्ष्य के साथ ये प्रोग्राम होता है जिसका नाम है रेडियो डॉक्टर। आज हम बात करेंगे भारतीय चिकित्सा पद्धति की, जो हजारों वर्ष पुरानी है, जिसकी बड़ी महत्ता है। इसी से जुड़ा है आज का विषय रेडियो डॉक्टर का, Mental Health with Ayurveda. और इस पर बातचीत करने, आपके सवालों का जवाब देने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में हैं आयुर्वेदा स्पेशलिस्ट डॉक्टर रीना अरोड़ा। बहुत बहुत स्वागत है आपका डॉक्टर रीना।
धन्यवाद जी, धन्यवाद।
वेल, इस पे अगर कोई सवाल है तो जरूर हमें लिखिए। Nine eight six eight one zero seven zero seven zero हमारे ये व्हाट्सएप नंबर है, इस पे आप अपना सवाल लिख सकते हैं मानसिक स्वास्थ्य आयुर्वेद के साथ, या फिर आप टेलीफोन भी कर सकते हैं two three four two one zero eight zero and two three four two one zero eight four. ये दो टेलीफोन नंबर्स हैं, इस पे सवाल आप कर सकते हैं, सीधा बात कर सकते हैं Dr Reena Arora के साथ। और इस कार्यक्रम में आज आपके साथ हूं मैं सूत्रधार Shaili Bhashanjali. Yes, indeed and absolutely, you are tuned in to Radio Doctor. Welcome back. मेरा नाम है शैली भाषांजलि और बहुत ही बहुत ही खुशी है कि आज हम बात कर रहे हैं आयुर्वेद से रिलेटेड मानसिक स्वास्थ्य कैसे बिल्कुल ठीक रह सकता है, उसकी बात करेंगे हम Dr Reena Arora से। डॉक्टर रीना, आयुर्वेद की जब बात आती है तो आयुर्वेद इसका जिसका शाब्दिक अर्थ इतना सकारात्मक है, इतना एक ऊर्जा लिए हुए है, दीर्घायु का शायद विज्ञान है ये शब्द की जहां तक व्याख्या हो सकती है, आयु का वेद।
जी जी जी। आयु का वेद।
तो मानसिक स्वास्थ्य में कितना उपयोगी या कितना कारगर सिद्ध हो सकता है आयुर्वेद?
हम्म मानसिक स्वास्थ्य के लिए आयुर्वेद बहुत हद तक कारगर साबित हो सकता है और होता है जो लोग इस चीज़ को फॉलो करते हैं, क्योंकि मन और शरीर एक दूसरे पर डिपेंडेंट है, एक दूसरे से रिलेटेड है। अगर हमारा शरीर ठीक रहता है तो मन ठीक रहता है, यानी Mental Health ठीक रहती है। और आयुर्वेद में दिनचर्या, ऋतुचर्या, हर एक व्यक्ति का पर्सनलाइज्ड प्लान जो होता है वो सब बताया गया है। अगर हम उसको फॉलो करते हैं तो हमारे वात पित्त कफ जो तीन दोष हैं वो ठीक रहेंगे। और उसी के साथ जो सत्व रज तम तीन जो मानसिक गुण बताए गए हैं, रज और तम को दोष माना जाता है बेसिकली और सत्व को गुण माना जाता है, वो भी बैलेंस में रहेंगे और Mental Health ठीक रहेगी। वैसे भी आयुर्वेद के अकॉर्डिंगली एक स्वस्थ व्यक्ति की जो परिभाषा है वो यही है कि सम दोष सम अग्नि सम मल धातु क्रिया प्रसन्नात्मेन्द्रिय विधीयते स्वस्थित्य विधीयते।
जी।
मतलब जिसका सम दोष सम धातु, जिसकी पूरी बॉडी जो नॉर्मल है, टेस्ट जो लैब में आते हैं वो नॉर्मल है, और उसके अलावा उसकी आत्मा और मन भी स्वस्थ है और खुश है, वो व्यक्ति स्वस्थ है। अदरवाइज अगर मान लो लैब में सारे टेस्ट ठीक आए हैं और आप इतने स्ट्रेस में हैं कि आप रोने वाले हैं, तो आप एक स्वस्थ व्यक्ति नहीं हैं आयुर्वेद के अकॉर्डिंगली।
हम्म ऑल राइट। आयुर्वेद में जो भाषा है और जो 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 मंत्र कहे गए हैं और जो इलाज भी है वो भी भारतीय जड़ों से बिल्कुल जुड़ा हुआ मजबूत है, लेकिन विश्व भर में इसका बोलबाला है अब।
जी।
तो इसीलिए अब हमारे पास देश भर से मैसेजेस आ रहे हैं। इस वक्त पटना से शिशिर लिख रहे हैं कि इनके छोटे भाई समीर 40 वर्ष के हैं और कैंसरिक ब्रेन ट्यूमर दो साल पहले हुआ था। राइट पार्ट ऑफ बॉडी पूरी तरह से फंक्शनल नहीं है, इमोशनली बहुत वीक है और डिफिकल्ट है कोप अप करना इनको। आप क्या कहेंगे इसके बारे में?
हम्म। आयुर्वेद में मानसिक रोगों की चिकित्सा तीन तरह से करते हैं, दैव व्यपाश्रय, युक्ति व्यपाश्रय और तीसरा जो पंचकर्मा वगैरह भी हम करते हैं। तो दैव व्यपाश्रय में मंत्र, मणि, औषध वगैरह आता है, जो ऐसे आपने गाना चलाया था ये बहुत Mental Health से रिलेटेड था, तो इसलिए डेली हनुमान चालीसा, इस पे रिसर्च हो चुकी है गायत्री मंत्र पे भी, कि ये अगर डेली बोलें या उनको सुनवाएं, मेडिटेशन करवाएं, और कुछ डाइट्स भी ऐसी हैं जो Mental Health में हेल्प करती हैं, जो हम आगे बात करेंगे, तो ये चीज़ें इनको कुछ हद तक हेल्प कर सकती हैं।
जी जी।
और कुछ प्लांट्स भी हैं जो ये रूटीन में ले सकते हैं, जैसे गिलोय है, this is very good brain tonic, pumpkin is very good for mental health, वो ले सकते हैं अपनी डाइट में।
हम्म hmm
तो इस तरह से अपने आप को ये मेंटेन कर सकते हैं। और जैसे कि मैंने पहले बताया कि एक स्वस्थ व्यक्ति की परिभाषा उसके अंदर भी रहे, यानी दिनचर्या वगैरह को भी फॉलो करें, ताकि खाली ब्रेन का जो हम ट्रीटमेंट करते हैं वो खाली ब्रेन से रिलेटेड नहीं है, बॉडी भी इन्वॉल्व होती है।
हम्म
तो इस तरह से उस पर भी थोड़ा सा अपनी तवज्जो दें।
एब्सोल्युटली। और यहाँ पर सीधा सवाल रांची से अनूप कुमार का कि जब भी जब जब मानसिक स्वास्थ्य की बात होती है तब तक एक कहीं ना कहीं एक सोशल स्टिग्मा अभी भी अनफॉर्चुनेटली जुड़ा है। तो इनका ये सवाल है, it is not good to visit psychologist और साइकेट्रिस्ट। आप अपने शब्दों में इनको क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि मानसिक समस्याएं तो बहुत ही इट्स वेरी रैम्पेंट।
हम्म, देखिए, जो भी ये सवाल पूछने वाले हैं, मेरी उनसे, मैं उन्हीं को ये रिप्लाई करना चाहूँगी कि आप इस चीज़ को सोचना बंद कर दीजिए कि ये सोशल स्टिग्मा है, आपको ना कोई देख रहा है और ना किसी को पता है कि आप कहाँ जा रहे हैं। ये आपकी अपनी फीलिंग है, किसी को कोई लेना देना नहीं होता आजकल किसी से। अपनी हेल्थ को मेंटेन कीजिए। अगर आप स्वस्थ नहीं हैं तो डॉक्टर को मिलिए और अपना इलाज कराइए और स्वस्थ होकर खुशहाल जिंदगी जीजिए।
हम्म, बिल्कुल सही बात। स्वयं पर ज्यादा ध्यान देंगे, स्वयं के प्रति जरा स्नेह रखेंगे तो शायद बातें बन जाएगी।
जी। जी।
एक और सवाल हमारे पास आया, फिर एक टेलीफोन कॉल की तरफ चलेंगे।
हम्म।
यहाँ पर झारखंड से लिखते हैं कौलेश्वर ठाकुर, और शायद ये बहुत लोगों का सवाल होगा, आयुर्वेद के जरिए मोटापे को कम किया जा सकता है क्या?
हम्म। जी, किया जा सकता है। <laughs>
<laughs> ओके, तो खुशी की लहर दौड़ी होगी, लेकिन इसका आप बता दीजिए किस तरह से।
इसमें बहुत सारी डाइट्स हम एडवाइस कर रहे हैं। ये फिर मैं वही उसी बात पे आऊँगी, पर्सनलाइज सिस्टम ऑफ मेडिसिन है। मुझे नहीं पता इनका वेट थायराइड से बढ़ा है या किसी और पीसीओडी की प्रॉब्लम से बढ़ा है या एज मीनोपॉज की वजह से बढ़ा है, तो ये इनको पर्सनली डॉक्टर को कंसल्ट करना पड़ेगा, उसके बेसिस पे ही इनको बता पाएंगे कि कैसे वेट लॉस करें।
ओके, अब यहाँ पर एक कॉलर हमारे साथ आरिफ जी जुड़ गए हैं। बताइए आपका सवाल क्या है आपका? हेलो, आपका सवाल क्या है?
सवाल मेरा ये है।
जी जी जी।
हेलो।
जी, आपका सवाल कीजिए।
जी जी। हाँ मेरा सवाल ये है कि जो बच्चे स्टूडेंट हैं उनको पढ़ाई का टेंशन ज़्यादा रहता है क्योंकि अगर कोई कंपटीशन की तैयारी कर रहा है या किसी मतलब पढ़ाई में तैयारी कर रहा होता है तो उसको ज़्यादा जो है माइंड का जो है टेंशन रहता है।
हम्म।
तो उन स्टूडेंट के लिए मैम वो क्या करें कि इस तरह उनका मानसिक स्वास्थ्य अच्छा रहे और पढ़ाई भी कोई उनकी बाधित ना हो और उनका स्वास्थ्य भी बाधित ना हो। इसके बारे में मैम आप क्या बोलना चाहेंगी?
जी, बहुत अच्छा प्रश्न किया है आपने।
जी जी जी।
स्टूडेंट्स क्या करते हैं, आजकल ट्रेंड हो गया है कि रात को जागते हैं, सुबह सोते हैं। एक दिन, हाँ, दिनचर्या का जो एक इम्पोर्टेंस है उसको मत भूलिए।
जी मैम जी मैम।
बॉडी का सर्केडियन रिदम अपसेट हो जाता है, वो भी एक कारण होता है जितना आपका आउटपुट निकलना चाहिए वो नहीं निकल रहा।
जी।
एक नस्य ट्रीटमेंट आयुर्वेद में एडवाइस किया गया है, डेली नोज में दो दो बूंद सुबह आप तेल डालिए, इसको प्रतिमर्श नस्य बोलते हैं।
हम्म।
ये मेमोरी के लिए भी अच्छा है और फेस के ग्लो के लिए अच्छा है, तो दिमाग के लिए ले सकते हैं बच्चे, गिलोय ले सकते हैं डेली।
जी। जी जी।
दूध और घी का सेवन रसायन माना गया है आयुर्वेद में। देसी घी ब्रेन की एक्टिविटी जिनकी भी है उनको अपनी डाइट में इंक्लूड करना चाहिए।
हम्म।
गाय का देसी घी उत्तम है और जो पुराना घी होता है वो और भी ज़्यादा हेल्दी है।
हम्म।
तो इन चीज़ों को लेके, और जैसे मैंने पहले बताया सीताफल आप लोग खा सकते हैं, ये बेस्ट ब्रेन टॉनिक है।
जी। जी जी।
तो ये कुछ चीज़ें जैसे मैंने बताई, जंक फूड्स वगैरह थोड़ा कम खाएं क्योंकि आजकल बहुत ट्रेंड है ये चीज़ें खाने का, तो वो बेसिक जो पोषक चीज़ें हैं वो निकल गई हैं डाइट में से।
हम्म हम्म।
तो इससे, और दूसरा मेडिटेशन भी एक पार्ट है, शिरोधारा करवा सकते हैं, इनसे काफ़ी हद तक उनको हेल्प मिलेगी।
जी जी। हम्म। जी। अच्छा डॉक्टर साहब एक छोटी सी एक सवाल मेरा और है।
जी।
जिसको नींद ना आए, जल्दी रात में नींद नहीं आती तो आयुर्वेद में कोई ऐसा ही मतलब अच्छा कोई इलाज बताएं कि नींद अच्छी से जल्दी से आ जाए इसके बारे में।
हम्म, नींद के लिए भी अगर आप दिन में सोएंगे तो रात को नींद नहीं आएगी।
जी।
थोड़ा एक्टिव रहिए सारा दिन, सुबह जल्दी उठिए, क्योंकि उससे साइकिल बन जाता है आपका।
जी जी।
अगर आप दस बजे सोते हैं, दस बजे नींद आनी शुरू हो जाती है, सुबह पाँच बजे उठते हैं, अपने आप नींद खुल जाती है।
जी जी।
और पैरों की तलियों के नीचे आप तिल के तेल से मसाज करके सो सकते हैं, नाक में तेल डाल के सोइए और रात को आप गर्म दूध पीजिए।
हम्म।
और इससे भी अगर आपको नहीं आती तो फिर आप डॉक्टर को मिलिए।
जी।
जी, all right, thank you very much.
okay.
आप भी फ़ोन कर सकते हैं। आज हम बात कर रहे हैं Mental Health in Ayurveda और हमारे टेलीफोन नंबर्स हैं two three four two one zero eight zero and two three four two one zero eight four. हमारा व्हाट्सएप नंबर भी है जिसमें सिलसिला लगातार बंद गया है, बहुत सारे सवाल आए हैं जो आप तक पहुंचेंगे। नंबर है nine eight six eight one zero seven zero seven zero. और आपने दो बार एम्फेसाइज किया गिलोय के बारे में, किस फॉर्म में इसको लेना चाहिए, क्योंकि बाजार में ये बोतलों में उपलब्ध है, तो किस तरह से आप इसको एडवाइस करेंगे?
जी। इसको आप टैबलेट्स की फॉर्म में भी अवेलेबल है ये, डिपेंड करता है कि लेना किस, जैसे बच्चे हैं उनको टैबलेट देनी डिफिकल्ट होगी तो गिलोय जूस अवेलेबल है, अदरवाइज आप गिलोय की स्टेम लेके उसको बॉईल करके उसका वो पानी जो है वो ले सकते हैं, फ्रेश वाटर।
हम्म हम्म ठीक है, आ, जी हम्म
और दूसरा टैबलेट्स इजली अवेलेबल है या जूस ले सकते हैं। तीन फॉर्म्स हैं, एक सत गिलोय भी आता है बट गिलोय ऐसे ही लें तो इट्स ओके.
जी, तो ये आसानी से उपलब्ध हो जाते हैं, इसकी शाखा और इसका ये ब्रांच।
हाँ हाँ, इजीली अवेलेबल, हाँ
ओके, ऑल राइट। और यहाँ पर सवाल आया है जितेंद्र का जयपुर से कि पंचकर्मा की आपने बात की, वो क्या है?
हाँ। पंचकर्म में पांच कर्म होते हैं मेन, जिसमें वॉमिटिंग्स करवाते हैं, वमन बोलते हैं उसको, विरेचन करवाते हैं, इसमें लूज मोशंस लगवाते हैं हम, बस्ती देते हैं जो एनीमा होता है, ये जो ग्लिसरल एनीमा नहीं होता, इसमें बहुत सारी टाइप्स की बस्ती हैं जो अलग अलग डिजीज के अकॉर्डिंगली हम डिसाइड करते हैं क्या देना है।
जी। हम्म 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 हम्म
नस्य करते हैं, रक्तमोक्षण करते हैं, और शिरोधारा जो है ये पंचकर्मा का और नस्य ट्रीटमेंट, ये दो चीज़ें जो हैं ये हम मेंटल डिजीज़ वाले पेशेंट्स में ज़्यादा प्रेफर करते हैं। लेकिन बाकी पंचकर्मा से भी बहुत ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं जिनको कोई भी मानसिक रोग है। उसका कारण ये है, अगर शारीरिक कोई प्रॉब्लम आपके मन पे असर कर रही है और वो अगर ठीक होगी तो ऑटोमेटिकली आपकी मेंटल प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी।
हम्म
जैसे मैंने स्टार्टिंग में बोला था कि शरीर और मन इंटरडिपेंडेंट है, इंटर रिलेटेड है।
एब्सोल्युटली। तो फिजिकली फिट रहना है तो मेंटल प्रॉब्लम्स को समझने की अति आवश्यकता है।
यस, हाँ
सवाल है तो सवाल भेजिए, नहीं तो एब्सोल्युटली बिल्कुल ध्यान से इसको सुनिए, क्योंकि बहुत ही अच्छी बातें हो रही हैं आयुर्वेद से रिलेटेड, मानसिक स्वास्थ्य से रिलेटेड। हमारे साथ आज स्टूडियो में है doctor Reena Arora. Welcome back to Radio Doctor, which is a very important program, क्योंकि आज हम बात कर रहे हैं मानसिक स्वास्थ्य के बारे में, और वो भी ऐसी चिकित्सा पद्धति से जो भारत की अपनी है, आयुर्वेद की हम बात कर रहे हैं। और Dr Reena Arora, हमारे पास ये कुछ सवाल आए हैं, एक के बाद एक लेते हैं हम।
जी।
इन्होंने कहा है कि हेयर फॉल की प्रॉब्लम आने लगी है एक साल से, आयुर्वेद में कोई मेडिसिन है या फिर कोई खान पीन है या फिर कुछ ऐसी बात है तो बताइए। 28 साल की उम्र है, नाम है सोनू, कोंडली से।
हम्म मैं एक रफ आइडिया दे देती हूँ मुझे, क्योंकि पता नहीं इनको हेयर फॉल हो क्यों रहा है।
हम्म
आप डाइट अच्छी लीजिए, जो मैंने जैसे प्रतिमर्श नस से बोला है, नोज में दोनों साइड ऑयल डालिए, और शैम्पू कुछ लोग डेली करते हैं या एक दिन छोड़ के, उसको थोड़ा कम कीजिए, वीक में एक बार कीजिए।
हम्म
आप शिकाकाई आंवला रीठे वगैरह यूज़ कर सकते हैं। और इसके अलावा भी अगर आपकी प्रॉब्लम नहीं सॉल्व होती तो फिर आप प्लीज़ किसी डॉक्टर को मिलिए।
ओके, ये इन्होंने लिखा है कि आ, आ, गोल्डी अवस्थी है कि हमारा पेट बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है और ठीक नहीं है, तो उसके लिए क्या बोलेंगे?
हम्म। पेट बढ़ने का जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि ये रीज़न पूरी हिस्ट्री चाहिए होती है पेशेंट की, फिर भी मैं दो तीन लाइनें इस बारे में बोल देती हूँ कि अगर आपका वेट, किसी का भी वेट या पेट दोनों चीज़ें बढ़ रही हैं तो रोटियां कम खाइए, यानी कार्बोहाइड्रेट्स कम लीजिए अपनी डाइट में, वेजिटेबल्स को ज़्यादा इंक्लूड कीजिए, एक्सरसाइज कीजिए, अपना डेली रजीम ठीक तरह से फॉलो कीजिए, तो काफ़ी हद तक आपको हेल्प के लिए हेल्प मिलेगी।
एब्सोल्युटली जी जी।
क्योंकि आजकल कुछ लोग बिल्कुल एक्सरसाइज नहीं करते, सेडेंट्री एक्टिविटी है, वो भी एक वेट बढ़ने का कारण है।
ऑल राइट, ओज शब्द जो है इसका बहुत सुना भी गया है और आप लोग इसको बताते भी हैं।
जी।
ओज क्या है?
हम्म। ओज हमारे जो अगर इनहेरेंट स्ट्रेंथ आप पूछें, कहते हैं ना कि वो बहुत ओजस्वी व्यक्ति है, तो ये इनहेरेंट स्ट्रेंथ है।
हम्म। जी जी। हम्म।
जिसकी इनहेरेंट स्ट्रेंथ यानी ओज ज़्यादा है उसका व्याधि क्षमत्व भी ज़्यादा यानी इम्यूनिटी भी ज़्यादा होती है और इसलिए उसको बीमारियां भी कम अफेक्ट करती हैं।
हम्म
ओज और मन इन दोनों का स्थान हृदय है, तो जब ओज वीक हो जाता है तो ऑटोमेटिकली मन भी थोड़ा सा उस पर भी इफेक्ट पड़ता है। व्यक्ति बहुत ज़्यादा डरने लगता है, ये सब उसके नीज में पेन होती है, नींद आने लग जाती है, उठना मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए ये इनहेरेंट स्ट्रेंथ को इम्प्रूव करने से भी Mental Health में इम्प्रूवमेंट होती है। तो इसको हमें अच्छा करके रखना चाहिए। डाइट अच्छी लो, दिनचर्या फॉलो करो, फ्रेंड्स बनाओ, कोई ना कोई आपके ऐसे फ्रेंड्स होने चाहिए जिसके साथ आप अपने दिल की बात कर सकें, खाली सोशल साइट्स वाले फ्रेंड्स नहीं जो सिर्फ आपके लाइक्स करें और आपकी प्रॉब्लम के टाइम काम आने वाला जो फ्रेंड है या आपकी प्रॉब्लम्स को सुनने वाला, वो कोई फ्रेंड आपकी लाइफ में हो तो आप बहुत लक्की हैं।
हम्म। ऑल राइट, अब हमारे कॉलर की तरफ चलते हैं और जानते हैं इनका सवाल। हेलो, नमस्कार, अपना सवाल कीजिए। आपको हमारी आवाज?
हेलो,
जी, आपकी आवाज आ रही है आपको हमारी? हम्म।
मेरी आवाज़ आ रही है?
जी हाँ, बताइए क्या है सवाल?
जी, मैं लहरपुर से एजाज अहमद एजाज लहरपुरी बोल रहा हूँ।
बोलिए बोलिए। नमस्कार
ये डॉक्टर साहब, एक लड़का है हमारा भतीजा, बीस साल का, वो बिल्कुल सुस्त गुमसुम रहता है, न हंसता है न बोलता है, बहुत कम बोलता है।
जी। हम्म। हम्म।
तो क्या इसका ताल्लुक दिल और दिमाग दोनों से है?
हो सकता है। आपने कभी डॉक्टर को दिखाया उनको?
हाँ, दिखाया, चेकअप हुआ।
क्या बोला उन्होंने?
उन लोगों ने कहा ये सुस्त सुस्ती जो है इसकी बहुत देर में जाएगी।
आप किसी आयुर्वेदिक चिकित्सक को मिलिए और उसका आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट करवाइए। मुझे लगता है इसमें पंचकर्मा काफ़ी हद तक हेल्प करेगा। तो एक बार किसी भी अपने आसपास किसी चिकित्सालय में जाके उसको दिखाइए आप प्लीज़।
All right.
ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
Two three four two one zero eight zero and two three four two one zero eight four are the numbers to call. आज हम बात कर रहे हैं Mental Health with Ayurveda. हमारे साथ बैठे हैं Dr Reena Arora और जो सवाल आ रहे हैं इसमें इसमें टेंशन, घबराहट, तनाव की भी बात हो रही है। तो मैं ये जानना चाहती हूँ कि क्या लक्षण होते हैं कि मानसिक बीमारी या फिर उसको अटेंशन की ज़रूरत है।
हम्म। जब आदमी व्यक्ति कोई भी बात करना बंद कर दे, इंट्रोवर्ट रहना शुरू कर दे, जो नॉर्मल बिहेवियर है उससे हट के बिहेव करना शुरू कर दे, सोए रहना, इनर्शिया, ये सब चीज़ें जब लक्षण शुरू हो जाएं, कोई जॉब पे जाना नहीं चाहता, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को पूरा नहीं करना चाहता, एक नॉर्मल मेंटल Mental Health जो है उसमें व्यक्ति हाइजीन मेंटेन करता है, अपनी दिनचर्या फॉलो करता है, अपनी जिम्मेवारियों को निभाता है, अलर्ट रहता है।
हम्म।
और जब इसका उल्टा होता है तो इसका मतलब कोई ना कोई प्रॉब्लम तो है, तब उस व्यक्ति को अटेंशन की ज़रूरत है।
जी, हमारे पास एक यहाँ पर सवाल आया है महेंद्र प्रताप सिंह का, राजपुर औरंगाबाद बिहार से, कि इनकी पत्नी को 20 साल से मानसिक रोग की दवा चल रही है, जिसमें उन्होंने कुछ दवाइयों के नाम भी लिखे हैं और ये कहा है कि दो महीने से बहुत पसीना निकलता है, कमजोरी हो गई है, 58 इयर्स की हैं।
जी।
आयुर्वेद दवाइयाँ कुछ बताइए। पता नहीं दवाई बताना सही होगा कि नहीं, लेकिन आप कुछ दिशा दे सकती हैं इनको।
हाँ, दवाई मैं नहीं बता पाऊंगी क्योंकि मुझे पूरी हिस्ट्री नहीं पता पेशेंट की और वो किस चीज़ के लिए ले रहे हैं वो भी नहीं पता, लेकिन इतना ज़रूर कहूँगी प्राणायाम कीजिए, थोड़ा सा मेडिटेशन इंक्लूड कीजिए अपनी लाइफ में, और जो नस्से मैंने बोला था उसको लीजिए आप।
जी।
और जैसे इनको पसीना बहुत छूट रहा है, हो सकता है उस दवाई की वजह से ही हो, सिर्फ एक गिलोय मैं एडवाइस कर सकती हूँ, वो आप ले लीजिए सुबह शाम।
हम्म हम्म हम्म
और इससे अगर इसके बाद भी आपकी प्रॉब्लम बनी हुई है तो फिर किसी डॉक्टर को मिलिए आप।
हम्म। तो अ, इसी से रिलेटेड यहाँ पर सवाल आ रहे हैं एक।
शैली जी बीच में इंटरप्ट करूंगी, सॉरी।
जी जी हाँ बताइए।
एक चीज़ और इनके लिए शिरोधारा करवा सकते हैं ये।
शिरोधारा।
जी।
हम्म हम्म ऑल राइट। और शिरोधारा पर ही सवाल एक व्यक्ति ने कहा है कि इनको he is a little unwell हैं और लेकिन ये पूछ रहे हैं कि क्या मैं शिरोधारा करवा सकता हूँ, बिस्तर पे हैं तो क्या वो करवा सकते हैं?
अगर ये अपने कार्य सब करने में भी समर्थ नहीं है तो फिर कोई अगर हेल्प कर सकता है तो करवा सकते हैं, लेकिन फिर भी किसी आयुर्वेदिक डॉक्टर की सुपरविजन में करें जो भी करें, क्योंकि पहले पूरा पंचकर्मा एक ऐसी चीज़ है जिसमें हम पेशेंट को पहले एग्जामिन करते हैं, फिर हम डिसाइड करते हैं कि कौन सा पंचकर्मा किस व्यक्ति को करवाना चाहिए।
हम्म
आजकल लोग गूगल करके खुद ही सब कुछ करवाना शुरू कर देते हैं, विच is wrong.
एग्जैक्टली। हम्म हम्म
तो इसलिए मैं ऐसे नहीं सजेस्ट कर पाऊंगी, तो बेटर है किसी डॉक्टर के अंडर ट्रीटमेंट करवाएं।
हम्म ऑल राइट। ये धर्मेंद्र जी लिखते हैं कि 2015 में स्पाइन सर्जरी हुई थी, दोनों दोनों पैर डीएक्टिवेट लिखा है, और पंचकर्मा लेना ठीक होगा?
जी।
ठीक होगा हरिद्वार से।
जी।
ठीक है। तो आपसे कई कई सवाल पूछने को जी चाह रहा है और एक सवाल ये आ रहा है कि what आयुर्वेद को अपनी रोजमर्रा जिंदगी में कैसे शामिल करें, आयुर्वेद को अपनी जिंदगी का हिस्सा कैसे बनाएं, या तो वो खान पान में या व्यायाम में हो।
हम्म। इस बार का आयुर्वेदा डे का थीम ही यही है, हर दिन हर घर आयुर्वेदा।
हम्म। अच्छा।
तो ये इसीलिए है, हमारे घर में किचन में आयुर्वेदा है, हर चीज़ में हमें बर्तन कौन से यूज़ करने चाहिए, हमें खाना कब खाना चाहिए, क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह से सुबह उठने से लेकर रात को सोने तक अगर आप सारा दिन अगर आयुर्वेद को फॉलो करें तो आप बीमार ही नहीं पड़ेंगे।
हम्म।
तो सुबह उठ के टॉयलेट वगैरह जाइए, उसके बाद एक्सरसाइज कीजिए जितना आपके पास टाइम है, फिर एक हेल्दी ब्रेकफास्ट कीजिए, फिर आप ऑफिस जाइए जो भी आप काम करते हैं। तो इस तरह से आप पूरा दिन अगर ये सब चीज़ें करते हैं और रात को मेडिटेशन कर लीजिए तो आपकी जो स्वास्थ्य है वो मेंटेन रहेगा।
तो एक सवाल और यहाँ पर आया है, सीधा राजस्थान से आया है एंड दिनेश जी पूछते हैं अम, कि एसिडिटी का क्या रेमेडी होगा, कॉज एंड रेमेडी।
जी। हम्म। एसिडिटी का कॉज जो है इनडाइजेशन कह सकते हैं। जब खाना नहीं पचता, मान लो हम चावल उबाल रहे हैं और हम उसमें आधे कच्चे चावलों में और चावल डाल देते हैं, तो वो जो फर्मेंटेशन होता है ना, वो पहले वाले पके ना दूसरे वाले पके। यही हम अपने सिस्टम के साथ करते हैं। एक डाइट अभी पची नहीं होती और नेक्स्ट डाइट हम अगर ले लेते हैं तो वो एक मेन कारण है एसिडिटी का। इनडाइजेशन का हमें पहले ट्रीटमेंट करना चाहिए। फ्रूट्स कम लेते हैं लोग, स्पाइसी बहुत खाते हैं आजकल, जंक फूड्स बहुत ज़्यादा खाते हैं, देसी घी का यूज़ नहीं करते कुकिंग में, रिफाइंड ऑयल वगैरह यूज़ करते हैं, या सभी लोग ब्लाइंडली सरसों का तेल खाने लग गए हैं तो, और या रिगरस एक्सरसाइजेस करते हैं बिना किसी डॉक्टर की एडवाइस के, किसी भी टाइम जिम जा रहे हैं लोग, किसी भी टाइम एक्सरसाइज कर रहे हैं।
हम्म। जी। हम्म।
तो जो प्रॉपर एक दिनचर्या बताई गई है कि इस टाइम आप खाइए, इस टाइम रेस्ट कीजिए, अगर उसके अकॉर्डिंगली सब करेंगे तो ये काफ़ी हद तक इनकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।
हम्म। हम्म। ऑल राइट डॉक्टर रीना, आपने अभी ऑयल की बात की और कुकिंग ऑयल चाहे कोई भी हो, हर घर का एक अटूट हिस्सा होता है। आयुर्वेद क्या कहता है इसके बारे में? क्योंकि कुछ प्रांत हैं हमारे देश के जहाँ बहुत ज़्यादा सरसों तेल का इस्तेमाल होता है और फिर रिफाइंड के लिए मना किया जाता है। घी लोग शायद मोटापे की वजह से नहीं खाना चाहते हो, which is probably wrong.
Yes
तो आप इसके बारे में एक बार और मिथ को ज़रा क्लियर कर दीजिए।
जी, देसी घी उत्तम ब्रेन टॉनिक है।
हम्म।
जिनको भी दिमाग को तरोताज़ा रखना है, दिमाग क्या पूरी बॉडी को, उनको देसी घी अपनी डाइट में ज़रूर ऐड करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
हमने देसी घी क्यों छोड़ा? लोगों ने एक्सरसाइज करनी छोड़ दी, फ़ोन पे लगे रहे, इसीलिए देसी घी छूटा।
हम्म।
और अगर आप इस गलतफहमी में हैं कि खाली सरसों का तेल खाने से आपका वेट लूज हो जाएगा तो ये रॉन्ग है।
राइट।
आप और कई बीमारियों को बुला रहे हैं।
ओके। अच्छा।
जिनकी पित्त प्रकृति है उनको, जिनको एसिडिटी की प्रॉब्लम है, रैशेज हो जाते हैं बॉडी पे या इचिंग वगैरह है, अगर वो सरसों का तेल ज़्यादा लेंगे तो ये प्रॉब्लम्स और बढ़ेंगी।
हम्म।
कोकोनट ऑयल भी कुकिंग में यूज़ कर सकते हैं जिनकी पित्त प्रॉब्लम है, जिनको गुस्सा बहुत आता है, और दूसरा जो तिल का तेल है वो विंटर्स में यूज़ कर सकते हैं।
जी। हम्म।
तो ये चार ऑप्शंस हैं, ये हेल्दी हैं, कभी कुछ कभी कुछ आप यूज़ कर सकते हैं।
मिक्स करके उसको।
जी
ऑल राइट, एक कॉलर हमारे साथ हैं, कौन बोल रहे हैं? नमस्कार,
नमस्कार मैम, मैं हरियाणा से मनोज माझी बोल रहा हूँ मैम।
कौन बोल रहे हैं आप? बताइए मनोज जी, क्या सवाल है?
आ, मेरा मैम डॉक्टर साहब से एक ही सवाल है मैम से
हम्म।
जी।
कि मैम मेरा वजन काफी कम है, थोड़ा काफी कम मतलब कम है, जितना वेट के हाइट के हिसाब से वजन कम है, तो कुछ वजन बढ़ाने के लिए, हालांकि ताकत वाकत मेरे भीतर से वीकनेस नहीं है, सब कुछ ठीक है, मगर वजन थोड़ा कम है मैम, तो वजन बढ़ाने के लिए मैं डॉक्टर साहब से कुछ टिप्स लेना चाहता हूँ उनसे।
हम्म। हम्म हम्म। जी, आपके माता पिताजी का वजन जो है वो कितना है, वो कम है कि ज़्यादा है कि ठीक है?
<laughs> हाँ मैम, वो वो उतना कम नहीं था, मीडियम में था वैसे, मगर हेल्थी उतना मोटा मोटा हम लोग फैमिली में नहीं है, फिर भी आ, सही है
हम्म। तो आपने उत्तर खुद ही दे दिया, ये हेरिडिटरी भी होती है। और बाकी आप अच्छा खाना खाइए, अगर आप एक्टिव हैं तो वेट को मत देखिए।
मैम। मैं मैं सुबह केला वगैरह लेता हूँ, अंकुरित अंकुरित अन्न जो होता है वो भी लेता हूँ, चना वगैरह अंकुरित लेता हूँ और सारा कुछ लेता हूँ मैं, मगर वेट थोड़ा मेरा कुछ और हो जाता ना, तो इसलिए मैं।
हाँ, थोड़े दिन के लिए अंकुरित चने और ये अंकुरित अनाज को छोड़िए, वायु बढ़ाते हैं आयुर्वेद के अकॉर्डिंगली, वो भी एक वेट लॉस का कारण है। बाकी सब कुछ लीजिए, सिर्फ अंकुरित जो स्प्राउट्स आप ले रहे हैं उसको निकालिए अपनी डाइट में से।
अच्छा, तो क्या ले मैम फिर आप थोड़ा आपके अनुसार?
रोट <laughs> रोटी सब्जी ले सकते हैं आप, या बाकी जो भी नॉर्मल खाना कुछ भी ले सकते हैं, बट सिर्फ स्प्राउट्स मना कर रही हूँ, ठीक है?
तो, तो okay ma'am, thank you ma'am.
All right, thank you. Sprouts आपने इन्हीं को मना किया है और या फिर हम लोग को भी मना किया है?
देखिए, वायु बढ़ाते हैं स्प्राउट्स, ऐसा हमारी टेक्स्ट बुक में लिखा है और मैंने कई पेशेंट्स का भी फीडबैक है, वो बोलते हैं मुझे गैस हो रही है, तो हम एडवाइस करते हैं सौते करके लीजिए या बॉईल करके लीजिए, उनको स्टीम करके, कच्चे मत लो।
ओके, राइट, जी। हम्म हम्म
उठते ही कुछ लोग स्प्राउट्स खाते हैं तो कईयों को सूट कर जाता है।
हम्म हम्म हम्म
अच्छा, अब इसमें भी देखो, मैं आपको एक चीज़ बताऊं, सूट कईयों को कर जाता है, अपना अपना स्टेमिना है, कितनी कोई एक्सरसाइज करके अपनी बॉडी को स्ट्रांग बनाया हुआ है, कोई बहुत ज़्यादा डेलिकेट होते हैं, पानी भी पिया उनको गड़बड़ कर रहा है, तो ये कितना आप अपने शरीर को स्ट्रांग बनाते हैं उतना आप चीटिंग्स अलाउ कर सकेंगे।
हम्म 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 हम्म।
<laughs>
<laughs> एब्सोल्युटली, आपने डाइट की बात की और मुख्य तौर पे आपने घी की भी बात की।
हम्म,
कुछ पुरानी बातें हैं जो छोड़नी नहीं चाहिए, है ना? जैसे पुराने गीत कई होते हैं जो इतने प्यारे होते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। <laughs> वेरी गुड।
<laughs> चलिए सुनते हैं एक गीत, फिर वापस आते हैं रेडियो डॉक्टर में।
<laughs> जी
मेरा नाम है शैली भाषांजलि, आपके कॉल्स का इंतजार है two three four two one zero eight zero and two three four two one zero eight four. और चांद की बात होते ही डॉक्टर नीरज, कल की बात, इतनी महिलाओं ने करवा चौथ किया, सारे दिन भूखी रही, और ठीक है वो तो एक सेलिब्रेशन और एक मतलब एक एक मानसिकता के साथ होता है, भारतीय जो पर्व है उसकी खूबसूरती है।
जी जी।
लेकिन यहाँ एक जनाब ने लिख दिया है कि क्या मैं खाना छोड़ सकता हूँ पतला होने के लिए?
हम्म।
क्या कहेंगी आप इनको?
शैली जी, पहले तो मैं आपकी करवा चौथ वाली बात का आंसर करूंगी।
<laughs> जी जी जी
<laughs> जो भारतीय जितने भी पर्व हैं, ये ट्रेडिशनल जो हमारी वैल्यूज हैं, साइंटिफिक बैकग्राउंड है इनकी।
जी, हाँ, हम्म,
जो फास्टिंग है ये आयुर्वेदिक आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट का एक पार्ट है। बॉडी के चैनल्स प्योर होते हैं, आपकी Mental Health इंप्रूव होती है उससे, और टॉक्सिन्स रिमूव होते हैं। तो कभी-कभी फास्टिंग बहुत अच्छी है शरीर के लिए, इसलिए करवा चौथ भी उसका एक पार्ट है। लेकिन ये जो खाना छोड़ना है, अगर आप खाना ही बिल्कुल छोड़ देंगे तो काम कैसे करेंगे? कुछ ना कुछ फ्यूल तो बॉडी को चाहिए चलने के लिए, तो इसलिए बैलेंस्ड वे में कीजिए और डॉक्टर की सुपरविजन के अंडर कीजिए जो भी करना है।
ऑल राइट, तो चलिए आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा। नो शॉर्टकट मेथड्स, जैसा कि Dr Reena Arora ने बताया है, जिस तरह की डाइट की, जिस तरह की सोच की भी आपने बात की, एक स्वस्थ सोच भी होनी चाहिए।
हम्म। जी बिल्कुल।
किस तरह की सोच की आप बात करेंगे आयुर्वेदा के हिसाब से?
हाँ, आयुर्वेदा के हिसाब से आपकी सोच बहुत पॉजिटिव होनी चाहिए। आचार रसायन एडवाइस किया गया है Mental Health के लिए।
हम्म
इसमें हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए, इवन गुस्सा भी नहीं करना चाहिए, अल्कोहल नहीं लेना चाहिए, पर स्त्री गमन अवॉइड किया गया है।
हम्म जी,
तो ये सब चीज़ें बेसिकली बात क्या है कि आपकी वैल्यू स्ट्रांग हो, कि आप मेंटली भी स्ट्रांग हैं, आप कुछ भी गलत चाह के आप नहीं करना चाहते।
हम्म
तो धी, धृति और स्मृति, ये तीन पार्ट है Mental Health के आयुर्वेद के अकॉर्डिंगली। धी यानी किसी भी ज्ञान को लेना, धृति उसको प्रोसेस करना कि ये ठीक है नहीं, जजमेंट करना, स्मृति फिर उसको दिमाग में रखना।
हम्म हम्म
अगर आपका एक बार हाथ जला है किसी चीज से, दोबारा आप उसको टच नहीं करेंगे।
हम्म।
तो इसी तरह से लाइफ के एक्सपीरियंस कि एक अगर आपको कोई एक्सपीरियंस मिला है कि ये मेरे साथ अच्छा नहीं है, तो आप दोबारा नहीं करेंगे। अगर ये तीनों चीज़ें आपकी मेंटेन्ड हैं और आप प्रॉपरली ये मैनेज कर रहे हैं, तो इसका मतलब आपकी Mental Health बिल्कुल ठीक है।
ऑल राइट, बड़े ध्यान से सुनिएगा, बड़े पते की बातें हो रही हैं आज, जैसे कि हमेशा होती हैं रेडियो डॉक्टर में।
जी
आज हम बात कर रहे हैं Mental Health with Ayurveda, और इस वक्त हमारे साथ लाइन पर कोई लिसनर हैं, जनाब हैं।
हेलो,
हेलो, नमस्कार, कौन बोल रहे हैं?
मैं सहारनपुर से बोल, यूपी सहारनपुर से बोल रहा हूँ जी।
हाँ जी, बताएं क्या सवाल है आपका?
जयप्रकाश।
जी,
मेरी उम्र अस्सी साल है
जी।
और मुझे मतलब पेट डाइजेशन मेरा बहुत वीक रहता है, सुबह को पेट खाली नहीं होता, उसकी वजह से मेरा दिमाग हमेशा भारी भारी रहता है पूरे दिन।
हम्म, पेट साफ नहीं होता आपका सुबह?
जी, मैं, मैं, पेट में मेरा मतलब फ्रेश नहीं होते, पेट पूरे दिन पूरे दिन गैस बनती है फिर।
ठीक है, हाँ, इसके लिए आप हाँ जी, हाँ जी, ठीक है। इसके लिए आप अपनी डाइट में थोड़ा सा फ्रूट्स बढ़ाइए, हरी सब्जियां ज़्यादा खाइए, जैसे पालक है, चौलाई है, बथुआ है, और इसके अलावा त्रिफला आप ले सकते हैं रात को डिनर से पहले, इससे आपको काफ़ी त्रिफला,
जी जी। क्या चीज?
त्रिफला की बात हो रही है। जी हम्म।
मैं सुना?
त्रिफला मैंने बोला है, या हरितकी का पाउडर या टैबलेट्स अगर आपको मिल जाए, हरड़ जिसको बोलते हैं कॉमन लैंग्वेज में, ये आप ले लीजिए।
अच्छा अच्छा अच्छा। त्रिफला।
हाँ, इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। और अगर फिर भी कोई दिक्कत रहती है तो फिर एक बार किसी डॉक्टर को मिलिए। और अपने आटे भी बीच बीच में चेंज किया करो। मिलेट्स बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं, फाइबर बहुत है उसमें। जौ का आटा पेट साफ करने के लिए बहुत अच्छा है। उड़द की दाल भी कभी कभी ले लिया करो क्योंकि रफेज बहुत है तो पौष्टिक भी है। राजमा बहुत अच्छे से पेट साफ करते हैं। तो अपनी डाइट को थोड़ा ठीक कीजिए। आप पपीता ले सकते हो आप लंच से पहले।
वो तो ठीक है सर, वो मतलब त्रिफला रोज ले सकते हैं?
जी ले सकते हो, अगर आपका पेट लूज हो तो छोड़ देना, अदरवाइज आप ले सकते हो। वो आंखों के लिए भी बहुत अच्छा है।
ठीक है ठीक है ठीक है, धन्यवाद धन्यवाद sir, thank you
ठीक है,
All right,
sir.
okay
thank you for call. बहुत बहुत स्वागत आप सभी का एक बार फिर से रेडियो डॉक्टर में, और आज हमारे साथ हैं रीना अरोड़ा, डॉक्टर रीना अरोड़ा, और हम लगातार बात कर रहे हैं आयुर्वेद के बारे में। आयुर्वेद से जुड़ी जो जीवन को खुशहाल बनाने की पद्धतियां होती हैं उसके बारे में बात करते हैं। डॉक्टर अरोड़ा इस वक्त हमारे साथ लाइन पर एक कॉलर हैं, इनसे बात करते हैं।
जी।
हेलो, नमस्कार। हेलो, आपको हमारी आवाज आ रही है?
हाँ जी, आ रही है।
जी बताएं, क्या पूछेंगे?
मैं डॉक्टर से ये पूछना चाहता हूँ कि मेरे गोडे जो है, घुटना घुटना जिसको बोल गोडे, वो चपनी के नीचे ना जब चलता हूँ तो दर्द होती है।
जी, आपकी उम्र कितनी है
एटी टू।
सर? ऐसा है, आप ना किसी भी आयुर्वेदिक सेंटर में जाके एक जानू बस्ती ट्रीटमेंट होता है जो एजिंग के साथ साथ ग्रीस खत्म हो जाती है, उसको थोड़ा सा हम मेंटेन कर सकते हैं उससे।
बेटा यही कैप्सूल में एक महीना हो गया रोज ले रहा हूँ।
नहीं, मैंने
तीस कैप्सूल तीस कैप्सूल ले लिए थी ग्रीस के तीस कैप्सूल ले लिए हैं और एक्सरे भी करवाया था, कोई फर्क नहीं पड़ा। और मेरा जो यूरिया है ना वो इक्कीस एम जी पर डी एल बढ़ा हुआ है, उससे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
आप एक बार किसी डॉक्टर को मिलिए, आयुर्वेदिक डॉक्टर को, वो आपको बताएंगे जो मैं बोल रही हूँ। एक जानू बस्ती एक ट्रीटमेंट होता है जो
यूरिया से यूरिया से कोई फर्क पड़ा?
पढ़
यूरिया का है इसके ऊपर कोई इफेक्ट?
हाँ, उसका इफेक्ट थोड़ा बहुत हो सकता है, बट आप जो एजिंग की वजह से जो घुटने आपके दर्द हो रहे हैं उसके लिए आप किसी आयुर्वेदिक डॉक्टर को मिलिए।
हाँ जी,
और जानू बस्ती एक ट्रीटमेंट होता है, घुटनों के लिए होता है, इसमें ऑस्टियोआर्थराइटिस को प्रिवेंट करने के लिए और एजिंग से रिलेटेड जो चेंजेस होते हैं उसके लिए हम करते हैं, वो आप करवाइए, आपको उससे बेटर लगेगा।
अकॉर्डिंग टू एज तो कोई फर्क नहीं है।
और एज की वजह से ही है आपको ये, इसलिए जानू बस्ती करवाइए आप।
सर वो जानूबस्ती की बात कर रही हैं, उसका ट्रीटमेंट करवाइए किसी आयुर्वेद सेंटर से।
अच्छा, ओके, थैंक यू.
जी जी नमस्कार, थैंक यू. यहाँ पर हमारे पास कुछ मैसेजेस हैं। एक तो प्रकाश चंद्र जी का आया है रोहिणी दिल्ली से कि त्रिफला कब लेना चाहिए, before dinner, after dinner, constipation की इनको प्रॉब्लम है उसकी वजह से।
कॉन्स्टिपेशन के लिए बिफोर डिनर आप ले सकते हैं।
ओके, ऑल राइट, सो वेल तारीफ भी आ रही है बहुत सारी रेडियो डॉक्टर की कि बहुत अच्छा टॉपिक है, जीवन से जुड़ा हुआ है, और ये खुशी अंसारी भी लिख रही हैं और स्वास्थ्यवर्धक है। इनका एक प्रश्न है राकेश गौड़ का राजस्थान से कि भोजन करते समय पानी पीने का समय कौन सा उत्तम रहता है, भोजन से पहले या बाद में?
जी। हम्म। हम्म। बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है इन्होंने, हालांकि टॉपिक से रिलेटेड नहीं है, फिर भी मैं इसका आंसर देना चाहूंगी।
जी। हम्म।
भोजन से पहले अगर आप पानी पीते हैं तो वेट लॉस करने में हेल्प करता है। भोजन के बाद अगर आप पानी पीते हैं तो वेट बढ़ाने में हेल्प करता है।
हम्म।
बीच में अगर आप थोड़ा थोड़ा पानी पीते हैं तो डाइजेशन इंप्रूव होती है।
हम्म। <laughs> शायद इसको रिपीट करने की आवश्यकता होगी।
<laughs> जी, इसमें मैंने ये बोला है कि अगर आप खाने से पहले पानी पीते हैं तो वेट लॉस में हेल्प करेगा।
जी। ऑल राइट।
खाने के बाद अगर आप पानी पीते हैं तो वेट बढ़ाने में हेल्प करेगा।
जी।
बीच बीच में अगर आप थोड़ा पानी पीते हैं तो डाइजेशन इंप्रूव होगी। एक चीज़ और पानी से रिलेटेड बता दूं कि जितनी आपको प्यास है, जब प्यास है कोशिश कीजिए तब पानी पीजिए।
हम्म।
कई बार होता क्या है, व्हाट्सएप के मैसेजेस देख के लोग आठ आठ लीटर पानी पीते हैं, जो किडनी भी उतना काम नहीं कर पाती। तो इसलिए थोड़ा सा ये देख लीजिए कि एक जो सड़क पे काम करता हुआ मजदूर है और एक एसी में बैठा हुआ वर्कर, दोनों की रिक्वायरमेंट डिफरेंट होगी। तो अपनी प्यास के अकॉर्डिंगली भी पानी थोड़ा देखिए।
ये आपने पहले भी बोला कि शरीर के हिसाब से, शरीर की क्षमताओं के हिसाब से, इम्यूनिटी के हिसाब से भी ये सारी बातें करनी चाहिए।
जी। हाँ। हम्म।
ये गोल्डी अवस्थी का मैसेज आया है लखीमपुर खीरी ग्राम पटेरा से कि इनकी सासू माँ को बवासीर है, कोई इलाज है आयुर्वेद में इसका?
हम्म। बवासीर जो है वो भी इनडाइजेशन का ही एक वो है। जब हमें अजीर्ण आया हो जाता है, यानी डाइजेशन नहीं है प्रॉपर, तभी बवासीर होती है यूजुअली।
हम्म। हम्म।
जिमीकंद खाएं, छाछ पिएं और गिलोय लें।
हम्म।
इसके अलावा अगर फिर भी इनको दिक्कत रहे तो फिर डॉक्टर को दिखाएं। पेट अगर साफ नहीं होता तो हरड़ ले सकते हैं डिनर से पहले।
हम्म। डिनर से पहले।
जी।
अच्छा, सो एवरीथिंग बॉइल्स डाउन कि आप राइट डाइट लें और खुश कैसे रहें।
यस yes, very good question.
<laughs>
ये Mental Health के लिए सबसे जरूरी है।
जी जी।
ये आपको खुद देखना है कि आपको खुशी किससे मिलती है।
हम्म।
कुछ ना कुछ ऐसा जरूर कीजिए दिन में, कोई अपनी हॉबी, डांस कीजिए, गाइए, कुछ गाना सुनिए। ये जो आजकल सोशल दिखावा बहुत ज़्यादा हो गया ना, इसको वापस हमें उस स्टेज पे आना होगा। मटेरियलिस्टिक चीज़ों में थोड़ा कम जाइए, हेल्थ किससे इम्प्रूव होती है उस पर थोड़ा ज़्यादा जाइए, एक्सरसाइज कीजिए, पंचकर्मा करवाइए, शिरोधारा करवाइए, खुश रहिए और एंजॉय कीजिए हर एक चीज़ में। एक चीज़ और, मैंने जो पित्त दोष होता है आयुर्वेद में, ये अक्सर आपको कंपटीशन बढ़ाता है, किसी से जेलसी, ग्रीड बहुत ज़्यादा।
हम्म हम्म
हमारी बुक्स में लिखा है कि आपको अगर जेलसी करनी है तो किसी के एफर्ट से कीजिए, उसकी अचीवमेंट से नहीं।
हम्म।
देखिए कितनी अच्छी बात है।
बहुत सुंदर। हाँ जी।
तो अक्सर क्या होता है, अगर आप किसी को देख के क्या ओ इसकी इतनी लंबी गाड़ी, इतना बड़ा घर, तो ये चीज़ें बजाय इसके आप खुद खुश रहिए, एंजॉय कीजिए अपनी ज़िंदगी, तो आपको मेंटल कोई प्रॉब्लम हो ही नहीं सकती।
हम्म।
<laughs>
<laughs> और उसका जो मैनिफेस्टेशन मेंटल का जो फिजिकल में हो जाता है, पेन्स में या किसी चीज में, वो तो बिल्कुल ही गायब हो जाएगा फिर।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
आपकी बॉडी बोलती है, बॉडी लैंग्वेज जो देखते हैं हम, ये मतलब आप रिप्रेजेंट करते हैं कि कितने हेल्दी हैं आप।
बहुत अच्छी बात। ऑल राइट, बड़ी अच्छी बातें रही, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा Dr Arora. एंड आयुर्वेद को हमें अपने जीवन में समाहित कर देना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
कुछ चलते चलते कुछ शब्द या फिर आपका ये जो पसंदीदा गीत है मन्ना डे की आवाज में, वो चला दें।
हाँ, बस एक सेकंड में एक चीज बोलना चाहूंगी, वो श्लोक मेरा आधा रह गया था।
जी,
सम दोष सम अग्निश्च सम धातु मल क्रिये प्रसन्नात्मेन्द्रिय मनः स्वस्थ विधीयते। यानी जिसके दोष बैलेंस्ड हैं, जिसका मेटाबॉलिज्म ठीक है, जिसका पेट साफ हो रहा है और जो मानसिक तौर पे खुश है वो स्वस्थ है। इसलिए सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप हर तरह से हेल्दी रहिए, लैब रिपोर्ट्स को खाली मत देखिए, अपने दिमाग को भी देखिए, <laughs> मेडिटेशन कीजिए, खुश रहिए, एंजॉय कीजिए। अब चलाइए शैली जी वो गाना।
बहुत बहुत खूब, ये गाना जो है ना बहुत खूबसूरत, बहुत।
जी।